हेलो दोस्तों, तो स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे आचार संहिता के बारे में, आदर्श आचार संहिता जिसे Code Of Conduct कहते हैं। यानी कि आप जानते होंगे कि जब भी कोई इलेक्शन हो, चाहे विधानसभा को हो चाहे लोकसभा के हो, आपको पता आचार संहिता लग जाता है। इलेक्शन के डेट अनाउंस होते ही आचार संहिता लग जाता है। तो बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको आचार संहिता के बारे में नहीं पता होगा। बस बहुत से ऐसे लोग होंगे जिसे आचार संहिता के बारे में नहीं पता कि Code Of Conduct क्या होता है। तो उसी के बारे में जानेंगे, आपको विस्तार से एक सरल भाषा में बताएंगे कि आचार संहिता क्या होता है और किस पे ये लागू होता है। तो दोस्तों अगर आचार संहिता की हम बात करें, यानी कि Code Of Conduct की बात करें, तो ये ओनली मंत्री के लिए होता है। यानी कि आप मंत्री नहीं है, आप आम आदमी हैं, तो आपके लिए आचार संहिता मायने नहीं रखता, आपका आचार संहिता आपसे कोई मतलब नहीं। ये जो भी नेता है, चाहे वो विधानसभा के हो चाहे लोकसभा को हो, उनके लिए ये आचार संहिता होते हैं। यानी कि क्या क्या नियम उनको पालन करना पड़ता है, नहीं तो क्या होता है, उसी के बारे में जानेंगे। और आचार संहिता लागू होने से आप लोग को क्या करना होता है वो भी जानेंगे। तो दोस्तों सबसे पहली पॉइंट सबके मन में रहती है कि आदर्श आचार संहिता क्या है, यानी कि आदर्श आचार संहिता क्या है। तो दोस्तों स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराना चुनाव आयोग के लिए आचार संहिता यानी वही नियम लागू करता है कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव किया जाए, इसलिए आचार संहिता होती है। आचार संहिता की बात करें बात करें तो आचार संहिता स्वतंत्र और निष्पक्ष रूप से चुनाव कराने को आचार आचार संहिता कहते हैं, यानी आदर्श आचार संहिता कहते हैं। आचार संहिता आपके देश में भी लागू होती है और राज्य में भी लागू होती है, यानी कि आपके प्रदेश में भी लागू होती है, जैसे Code Of Conduct इंग्लिश में कहते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें तो हमारे राज्य में अगर लागू हो गए, यानी कि विधानसभा के जब इलेक्शन होती है उसकी टाइम आती है, जब पता चल जाता है कि हमारे इस दिन से विधानसभा के एग्जाम में जिस दिन अपडेट अनाउंस हो जाते है उसी दिन से आपकी आचार संहिता लागू हो जाता है, जो कि पूरी प्रदेश में आपकी लागू है। यानी कि जिस भी प्रदेश में हो, चाहे यूपी में हो तो पूरी यूपी में होगी, बिहार में हो तो पूरा बिहार भर होगी, झारखंड में हो तो पूरी झारखंड भर होगी, यानी कि आपके प्रदेश में लगते हैं। अगर हम देश की बात करें तो दोस्तों आचार संहिता देश में लोकसभा के इलेक्शन के टाइम में भी पूरी देश में आचार संहिता है। यानी कि मान लीजिए अभी आपके लोकसभा के इलेक्शन आने वाली है, एक दो हफ्ता में डेट अनाउंस हो जाएगी कब आपकी इलेक्शन है, यानी कि कब से आपको वोटिंग होगी। यानी कि जिस दिन से डेट अनाउंस होगी उस दिन से लेके आचार संहिता लागू हो जाएगी और वो आचार संहिता उस दिन से लेके आपके जिस दिन तक वोटिंग खत्म हो गई वो वोटिंग के ख़त्म के साथ ही आचार संहिता खत्म हो जाती है। यानी कि मान लीजिए सपोर्ट डेट दस मार्च से आपकी अनाउंस होती है कि दस मार्च से होगी, तो दस मार्च से आपको आचार संहिता लग जाती है। और उस टाइम में क्या क्या करना नियम कानून होती है, यानी कि आचार संहिता का नियम कानून क्या होता है उसके बारे में हम सेकंड पॉइंट में देखते हैं, इसका नियम कानून क्या है। तो आचार संहिता के नियम कानून ये है कि अगर आचार संहिता के नियम के पालन आप नहीं करते तो आप इसमें सज़ा के प्रावधान है। आपको पहले एक बात नोटिस बता दिया कि ये ओनली मंत्री के है, वो मंत्री के आम पब्लिक पे ये नहीं आते। जैसे कि सार्वजनिक सामान का आप दुरुपयोग नहीं कर सकते आचार संहिता लागू होते हुए, यानी कि जो नेता होते हैं, मंत्री होते हैं, उनको सांसद होते हैं, विधायक होते हैं, वो क्या करेंगे, जो उनके सरकारी गाड़ी दिए होंगे गवर्नमेंट की तरफ से सरकारी गाड़ी, उसका प्रचार प्रसार में काम नहीं करेंगे, उसके बंगले होंगे उसका प्रयोग नहीं करेंगे, किसी को हवाई जहाज़ मिलते हैं, जेट प्लेन मिलते हैं, उस सब का प्रचार आप सरकारी काम में नहीं कर सकते। किसी रैली में जाते तो सरकारी धंधे का, सरकारी संपत्ति का प्रयोग नहीं करते, यानी कि अपने प्रचार प्रसार के लिए आचार संहिता नहीं आ, इसलिए लगता है क्योंकि आपको पता है आचार संहिता लगने से एक लग से मान लीजिए राष्ट्रपति शासन लागू, आप कोई भी सार्वजनिक काम के लिए नहीं कर सकते, यानी कि आपको किसी भी चीज़ के शिलान्यास करना चाहते हो नहीं कर सकते, लोकार्पण करना चाहते नहीं कर सकते, ये सब आचार संहिता हो जाते हैं। आचार संहिता में सब एक समान हो जाते हैं, सारे नेता एक समान होते हैं, क्योंकि उसमें सारे इलेक्शन लड़ते हैं, ये भी उम्मीदवार है तो ये भी उम्मीदवार है। तो दोस्तों आचार संहिता के नियम कानून ये होते हैं, यानी कि किसी भी सरकारी आचार संहिता में क्या होता है, सरकारी भी घोषणा नहीं कर सकते, यानी कहीं भी जॉब के लिए घोषणा करना है, आजकल के तो गवर्नमेंट कर देते हैं कि मैं इतनी नौकरी दूंगा, ये घर बनाऊंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, बहुत सारे ऐसे कहते हैं, ये नहीं कर सकते। अगर किसी भी स्टेट में आपको रैली करना है, किसी भी जगह रैली करना है, वहाँ का जो प्रमुख होगा, डीएम होगा, वो पुलिस होगा, वहाँ से उसके अधिकारी से आपके परमिशन लेने के बाद ही वहाँ आप जाके रैली कर सकते हो। तो आचार संहिता के नियम कानून गवर्नमेंट के लिए ये सब होती है, यानी कि धर्म जाति के नाम पर आप वोट नहीं मांग सकते हैं, यानी कि किसी धर्म के, किसी जाति के नाम पर, किसी मजहब के नाम पर आप इलेक्शन नहीं कर सकते, यानी कि वोट नहीं मांग सकते। ये इसके नियम कानून कुछ इंपॉर्टेंट है जो आपके हम बताएं। लागू होने के बाद किन किन चीज़ों पर प्रतिबंध लग जाता है, यानी कि जिस दिन आचार संहिता लागू हो जाए, यानी लागू हो जाता है जिस दिन, उस दिन से किस किस चीज़ों पर प्रतिबंध लग जाता है। दोस्तों आचार संहिता लागू होने के बाद आप होर्डिंग कहीं भी आपके आसपास में आपके होर्डिंग लगे होंगे, नेता के होर्डिंग देखे होंगे, चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो, तृणमूल कांग्रेस पार्टी हो, जो भी हो, उनका होर्डिंग हट जाती है, यानी कि होर्डिंग आप नहीं लगा सकते, यानी कि उसके बैनर होती है हट जाती है। और सरकारी खर्च से यानी कि गाड़ी घोड़े से आप किसी भी आना जाना करना वो सारे बंद हो जाते हैं। सरकारी बंगले का सार्वजनिक यूज जो होती है वो सारे बंद हो जाते हैं। सरकारी खर्च से कहीं भी आप चाहते हैं कि यहाँ हम भंडारा करवा दें, यहाँ कुछ करवा दें, तो वो सब आप नहीं कर सकते, अपने कर सकते। इसलिए आप अपना पैसा करिए, अपने फंड से, अपने पार्टी फंड से करिए। आप सरकारी सर पैसे से, सरकारी खर्च से, सरकारी सामान का यूज आप नहीं कर सकते, और ये इसलिए लागू होते हैं, ये सब हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा मुख्य विशेषता इसकी क्या है। तो दोस्तों आचार संहिता के मुख्य, तो आचार संहिता लगाने के मेन मकसद ये होती है कि आपके चुनाव निष्पक्ष और स्वतंत्र पूर्व करवाया जाए, इसलिए आचार संहिता के मुख्य पॉइंट इसका यही होती है कि आचार संहिता आपके सामान्य आचरण से स्थापित करती है, यानी कि सामान्य आचरण, यानी कि आपकी सामान्य आचरण से होना है, यानी कि कोई भी मतलब कोई भी धंधा उंधा यानी कि जो होती है धांधली उंधली वो ना हो पाए, और स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए आचार संहिता इसका मेन मकसद यही होती है। अगर हम सबसे पहले बात करें कि सबसे पहले कहाँ लागू हुआ था आचार संहिता, तो आपको पहले हम बता दें आचार संहिता आपको दो जगह लागू होता है, यानी कि आपके विधानसभा के इलेक्शन है तो विधानसभा में भी लागू होता है, यानी कि विधानसभा के इलेक्शन में भी लागू हो जाता है। इसके बाद आपको लोकसभा की हम बात करें तो आपको लोकसभा के इलेक्शन में भी लागू होता है। तो सबसे पहले हम विधानसभा की बात करें तो यानी कि विधानसभा में आपको ये 1960 में लगाया गया था। सबसे पहले 1960 में आचार संहिता के नियम कानून आए थे, जिसमें 1960 में सबसे पहले आचार संहिता लगी थी हमारे देश में, जो कि सबसे पहले केरल राज्य में आपको लगी थी। यानी कि केरल राज्य में सबसे पहले आचार संहिता लगाया गया था, वहाँ प्रदान किया गया था। उसके बाद धीरे धीरे सारे स्टेट में लागू हुआ। इसके बाद लोकसभा में बात करें तो लोकसभा में उन्नीस सौ बासठ में सबसे पहले लोकसभा के इलेक्शन में उन्नीस सौ बासठ में आचार संहिता पूरे देश में लागू हो गया। तो दोस्तों आचार संहिता के बारे में पूछे कि विधानसभा में सबसे पहले कहाँ लगा था, तो आपको केरल में लगा था 1960 में, जबकि लोकसभा उन्नीस सौ बासठ से आचार संहिता लगनी चालू हो गई। तो दोस्तों आचार संहिता के बारे में आप समझ गए। आचार संहिता मुख्य रूप से नेताओं के लिए, यानी कि ओनली मंत्री मिनिस्टर के लिए ही ये होती है, उनके नियम कानून को हो पालन करना होता है। अगर ये नियम कानून को उल्लंघन करते हैं तो चुनाव आयोग द्वारा इन्हें कानूनी जो प्रधान होती है वो आपको दिया जाएगा, कानूनी जो भी उसकी सज़ा होगी वो उसकी सुनाया जाएगा और उसकी कोई भी इलेक्शन में भी लड़ने के लिए जो होती है वो कैंसिल हो जाती है, नॉमिनेशन भी उसका कैंसिल हो जाता है। दोस्तों वो कोई गलत काम करते तो हिसाब से होती है और ये चुनाव आयोग द्वारा लगाया जाता है। तो दोस्तों ये चीज़ समझ गए। और आचार संहिता खत्म कब होगी ये बात तो पहले ही बता दी जिस दिन आपके इलेक्शन बोर्ड की आखिरी दिन होगी उसी दिन वोटिंग खत्म होने के साथ साथ ही आचार संहिता खत्म हो जाती है। और आम पब्लिक के लिए क्या होती है, तो दोस्तों आम पब्लिक के लिए जिस दिन वोटिंग हो उससे एक दिन पहले दो दिन पहले आपको धारा 144 लग जाती है, जो कि सा-, सामान्य गठन नहीं कर सकते, यानी कि चार पांच लोग एक साथ बात मीटिंग नहीं कर सकते, इसलिए धारा 144 लगती है। अगर धारा 144 के बारे में आप विशेष वीडियो बात करें तो हम नेक्स्ट वीडियो में धारा 144 के बारे में विशेष प्रदान बता देंगे कि कहाँ से आया, कब आया, कब से लागू हुआ और क्या क्या नियम कानून होते हैं, सारे जानेंगे, क्या इसकी सजा होती है, सारा डिटेल्स हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। बाकी इस वीडियो में आचार संहिता के लेकर आई होप कि आपकी सारी डाउट क्लियर हो जाए। फिर भी कोई कंफ्यूजन या डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर लीजिएगा, आपके कमेंट कर जरूर रिप्लाई करेंगे। बाकी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।